नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारी इस नई वीडियो में। तो दोस्तों आज हम आपको बताने वाले हैं रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड एनटीपीसी और ग्रुप डी का ऑनलाइन Concern और Suggestion का जो फॉर्म आया है उसको कैसे भरेंगे। दोस्तों फॉर्म शुरू करने से पहले आपको बता दें, उसको ऑनलाइन भी आपको भर कर दिखाने वाले हैं, ऑफलाइन कैसे करना है वो भी बताने वाले हैं, आपको कैंप कार्यालय का पता कहाँ मिलेगा वो भी बताने वाले हैं। सबसे पहले बता दें ये फॉर्म जो है 28 जनवरी से लेकर 16 फरवरी तक उपलब्ध रहेगा। तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते बताते हैं फॉर्म आपको कहाँ पर मिलेगा। तो ये फॉर्म आपको मिलेगा RojgarResult.com पे, एक ट्रस्टेबल एक पुरानी वेबसाइट RojgarResult.com आपको खोलना और यहाँ पे देखेंगे टॉप ऑनलाइन फॉर्म पे मिल जाएगा। मैं आपको एक वेबसाइट और बता देता हूँ जिसका नाम है SarkariResult.com। गूगल पे जब भी SarkariResult लिखिए लास्ट में .Com जरूर लगाइए, क्योंकि इसके नाम से मिलती जुलती बहुत सी नकली वेबसाइट भी उपलब्ध है। सीधा आपको इस पर क्लिक कर देना है, RRB NTPC group D concern suggestion online form. जैसे क्लिक करेंगे आपको बता दें रेलवे के जितने भी जोन है सभी जोन का फॉर्म जो है ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों ही माध्यम से चल रहा है। और तीसरा एक माध्यम और चल रहा है जो है कैंप ऑफिस में जाके भी आप कर सकते हैं। यहाँ पे रेलवे ने एक फॉर्मेट दे रखा है, जिन लोगों को कैंप ऑफिस में या ईमेल के माध्यम से कंप्लेंट करनी है वो इस फॉर्मेट का इस्तेमाल कर सकते हैं। मैं आपको दिखाऊं कि जो तीन तरीके से हो सकता है। पहला प्रकार है कि आप जो खुद जाइए कैंप ऑफिस में और अपनी जो एप्लीकेशन है वो आप दे सकते हैं। दूसरा प्रकार है कि आप जो है रेलवे ने अपनी एक ईमेल आईडी जारी की है, आरआरबी कमेटी, इस पर जो अपनी प्रॉब्लम को लिखिए ये फॉर्मेट में और उसको अपनी रजिस्टर्ड ईमेल आईडी से इनकी इस ईमेल आईडी पे सेंड कर दीजिए। तीसरा प्रकार है ऑनलाइन फॉर्म भरने का। दोस्तों सबसे आसान प्रक्रिया यही है कि अगर आपको कुछ भी है तो आप ऑनलाइन फॉर्म इसका भर सकते हैं। इसको फॉर्म भरने के लिए यहाँ पे आपको अप्लाई ऑनलाइन पे क्लिक करना पड़ेगा। अगर आपको कैंप ऑफिस में क्लिक करना है, मतलब जाना है, तो यहाँ पे डाउनलोड नोटिस पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको जो है तो ये नोटिस आपकी खुल जाएगी और यहाँ पे आपको एड्रेस भी मिल जाएगा। तो हम सीधा चलते हैं फॉर्म पे। जैसे आप फॉर्म पे क्लिक करेंगे अप्लाई ऑनलाइन पे, ये देख सकते हैं फॉर्म आपका खुल जाएगा। सबसे पहले पूछेगा आपके फॉर्म में कि आपको एनटीपीसी के लिए डालना है कि आरआरसी के लिए डालना है। मैं आपको दोनों ही भर के दिखाने वाला हूँ, लेकिन सबसे पहले मैं आपको एनटीपीसी दिखाता हूँ, इसके बाद मैं आपको ग्रुप डी दिखाऊंगा। तो मैंने एनटीपीसी पे सिलेक्ट कर दी। उसके बाद पूछेगा आपने आरआरबी के किस रीजन से फॉर्म अपना भरा था, मतलब किस रीजन से आपने अप्लाई किया था और एग्जाम दिया था। मान लीजिए आपने अहमदाबाद, अजमेर, इलाहाबाद, भोपाल, जिस भी रीजन से आपने भरा होगा, अगर आपको ज्ञात नहीं है तो आप अपना एडमिट कार्ड देख सकते हो, उसके ऊपर लिखा होगा। मान लीजिए मैंने भरा है अजमेर, तो मैं अजमेर क्लिक करता हूँ, सबमिट करके आगे बढ़ता हूँ। जैसे आगे बढ़ेंगे यहाँ पे आपको अपना नाम डाल देना है, जो नाम आपने फॉर्म में दिया था सेम नाम डालिएगा। आपको रोल नंबर डाल देना है क्योंकि आपने एनटीपीसी का एग्जाम दिया है, आपके पास रोल नंबर होगा। मान लीजिए आपको रोल नंबर नहीं है या एग्जाम आपने नहीं दिया तो आप जो है रोल नंबर का ऑप्शन छोड़ सकते हैं और तो रोल नंबर का ऑप्शन आप छोड़ भी सकते हैं। ये देखिए बीच में और लगा हुआ है, मैं आपको मार्कर की मदद से दिखा देता हूँ। ये देख सकते हैं बीच में और लगा है, या तो आप रोल नंबर दे सकते हैं या तो रजिस्ट्रेशन नंबर दे सकते हैं, तो आपकी इच्छा है आप क्या देना चाहते हैं। आगे बढ़ेंगे, यहाँ पे आपको अपना मोबाइल नंबर दे देना है। तो आपका जो भी मोबाइल नंबर हो, मैं यहाँ पे एक ऐसी नंबर डाल दे रहा हूँ, ये नंबर मेरा नहीं है। आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ दे देनी है, डेट ऑफ बर्थ आपको वही वाली देनी है जो आपने अपने फॉर्म में दी थी, वही सेम डेट ऑफ बर्थ डाल देना है। यहाँ पे आपको डालना है आपका होम स्टेट कौन सा है, यानी कि किस स्टेट के रहने वाले। आपने फॉर्म कहीं से भी भरा हो लेकिन होम स्टेट फॉर्म में पूछा था तो आपको यहाँ पे डालना है। यहाँ पे देख सकते हैं चार ऑप्शन इन्होंने, माफ कीजिएगा, काफ़ी ढेर सारे ऑप्शन दे रखे हैं। जैसे पहला ऑप्शन है कि आरआरबी ने जो रिजल्ट जो है जारी किया है हम उसके साथ है, यानी I agree with result of RRB, यानी आरआरबी का जो रिजल्ट है उससे आप संतुष्ट है। दूसरा ऑप्शन है नॉर्मलाइजेशन ऑफ मार्क्स है, उससे आप संतुष्ट नहीं है, फाइनल आंसर की है।
लेवल वाइज जो पोस्ट वाइज रिजल्ट है उसमें आपको दिक्कत है, या ट्वेंटी टाइम जो यूनिक कैंडिडेट क्वालिफाइड होना चाहिए सी सी बी टी टू में, इसमें आपको है same candidate qualified in more than one level, highest का top, graduate level, under due benefit या अदर, कुछ भी अगर आपका अदर में है तो आप यहाँ पे करेक्शन अपना लिख सकते हैं, या आपका इसमें भी है तो उसमें भी आपको तीन सौ शब्द तक लिख सकते हैं। मान लीजिए आपको कुछ भी है तो यहाँ पे आप इसको जो है लिख सकते हैं। लिखने के बाद आपको सबमिट करना पड़ेगा। अब हम चलते हैं आपके ग्रुप डी वाले पे, तो हम ग्रुप डी वाले पे भी क्लिक करते हैं। जैसे ही क्लिक करेंगे यहाँ पे पूछेगा आपने किस जोन से जो है अप्लाई किया, तो मान लीजिए मैंने गोरखपुर से अप्लाई किया तो मैं एन ई आर गोरखपुर कर दूंगा और सबमिट करके आगे बढ़ूंगा। जैसे आगे बढ़ूंगा यहाँ पे मैं अपना नाम डाल दूंगा। यहाँ पे रोल नंबर का ऑप्शन इसलिए नहीं है क्योंकि अभी रोल नंबर जो है, क्योंकि एडमिट कार्ड आया नहीं है, एडमिट कार्ड से पहले ही परीक्षा पर रोक लग गई है तो रोल नंबर जारी नहीं हुआ। यहाँ पे आपको अपना registration number, roll number, next आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ डाल देनी है। आगे बढ़ेंगे, यहाँ पे आपको होम स्टेट डाल देना है, जो भी है। यहाँ पे इशू आपको डालना है, क्या आप जो है एग्री करते हैं जो रेलवे ने सी बी टी टू के लिए जो किया है, अगर आप उस पर एग्री करते हैं तो यहाँ पे पहले वाले पे क्लिक कीजिए। अगर आप चाहते हैं नहीं सी बी टी टू कैंसिल हो तो सेकंड वाले पे कीजिए, क्लिक कीजिए। थर्ड है increase of candidate in D V form, आप चाहते हैं कि और ज़्यादा बच्चे बढ़े तो उसके लिए कर सकते हैं। कंटिन्यू एग्जिस्टिंग मेडिकल स्टैंडर्ड या नॉर्मलाइजेशन ऑफ मार्क या अदर कुछ भी आपका कंसर्न है तो आपको यहाँ पे सबमिट करना है। यहाँ पे आपका जो कंसर्न है उसको लिखना है और मैक्सिमम तीन सौ शब्द आप लिख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे आपको सबमिट का बटन दिख रहा है और आपको सबमिट कर देना है। जैसे आप सबमिट करेंगे आपकी कंप्लेंट जो है रेलवे के पास पहुंच जाएगी और रेलवे उस पर विचार करेगा। तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दे दूंगा जिसकी मदद से आप इस फॉर्म को बहुत ही आसानी से भर सकते हैं। तो आज की वीडियो में इतना ही, फिर मिलेंगे नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए इजाजत दीजिए। नमस्कार, धन्यवाद।